नमस्कार दोस्तों, भगवान आपसे एक भला करोड़ आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हो। दोस्तों, आज मैं आप सभी को इस हाथ के विषय में सबसे महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला रहूंगा और यहाँ पर यह चिन्ह इसलिए बनाए गए हैं क्योंकि यह चिन्ह जीवन में होने वाले परिवर्तन को दर्शा रहे हैं। जैसे आपकी हथेली का विश्लेषण पहले भी किया गया था और अभी वापस से किया जा रहा है, तो उसमें यह मुख्य चिन्ह है, रेखाएं हैं जो परिवर्तित होती दिखाई दे रही है। इसमें अधिकतर आपको प्रोटेक्शन के साइन देखने को मिलेंगे, जैसे कि बाकी बहुत सारे क्षेत्रों में ट्रायंगल, रेक्टेंगल ऐसे साइन, इसके अलावा मनी ट्रायंगल, मंगल पर सीधी खड़ी रेखा, कुछ नकारात्मक चिन्ह भी हैं जो आगे बताया जाएगा। लेकिन जब इस तरीके के साइन बनते हैं तो ये लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस को और बहुत बड़े स्तर पर किसी इच्छा के होने के योगों को निर्मित करता है। जैसे गुरु के क्षेत्र पर जब भी स्क्वायर होता है तो आध्यात्मिक धार्मिक जो उन्नति है वो बहुत बड़े स्तर पर होती है। शनि पर जब स्क्वायर, रेक्टेंगल ऐसा साइन आता है तो जीवन में मनोकामना निश्चित रूप से सिद्ध होती है। इसके अलावा बुध के क्षेत्र पर जब टेम्पल का साइन आता है तो किसी भी निर्माण कार्य में निश्चित रूप से जोड़ते हैं या बहुत सारे इंस्टीट्यूशन में या संस्थानों में या लोगों के अतिरिक्त कॉन्टैक्ट बिल्ड करते हुए देखने को मिलते हैं, जो अंततः बहुत बड़े स्तर पर किसी भी तरह की कंस्ट्रक्शन या फिर मंदिर जो चिन्ह है वो धर्म को रिप्रेजेंट करता है, अध्यात्म को दर्शाता है, स्पिरिचुअल बुक्स को और स्पिरिचुअल तमाम तरह की एक्टिविटीज़ को रिप्रेजेंट करता है। तो इन सब कार्यों में आप लिप्त निश्चित रूप से हो सकेंगे। मंगल के ऊपर स्क्वायर का साइन यानी निश्चित रूप से खुद की प्रॉपर्टी बिल्ड होना या फिर कहीं ना कहीं अपना आश्रम का जो निर्माण है वो कर पाना। बाहरी मंगल पर सीधी खड़ी रेखा अर्थात दुश्मनों की हानि होना या जिन किसी ने भी आपके पैसे लिए हैं वहाँ से निश्चित रूप से आना, अगर वहाँ से नहीं आता है तो किसी और माध्यम से आ जाना, लेकिन रोग ऋण शत्रु पर विजय पाना और money triangle at the end पैसों का सही उपयोग करना, ये सारा कुछ बहुत अच्छा है। लेकिन जो इनमें से नकारात्मक अभी भी पक्ष है वो सूर्य का आ रहा है। सूर्य के क्षेत्र में सिर्फ दिक्कत यह है कि जो आपकी ये प्रगति की रेखा है जो ऊपर की तरफ ऐसे जा रही है, उसको हमेशा कोई ना कोई रेखा दूसरी आकर के काट के जा रही है। और जब इस तरह की योग यह निर्मित कर देता है तो हम जो भी योजना बनाते हैं, जो भी निर्णय लेते हैं, हम हमें अंततः पछताना पड़ता है या फिर वापस लौट करके आना पड़ता है, काम बन नहीं पाता है। शनि हमारे भाग्य के इच्छा पूर्ति के, संतुष्टि के कारक हैं और यहाँ पर रेक्टेंगल का साइन, स्क्वायर का साइन कंफर्मेशन दे रहा है कि निश्चित रूप से आपका सारा काम हो जाएगा। लेकिन सूर्य पर इस तरीके का योग संघर्ष बहुत ज़्यादा करवाता है, इसीलिए बदनामी होना, धनहानि होना, किसी तरीके का फ्रॉड या चीटिंग होना, मिसयूज़ होना, ये बहुत ही नॉर्मल टर्म्स या नॉर्मल बात यहाँ देखने को मिलती है। अब यहाँ आपको सूर्य का उपाय करने की तो सख्त ज़रूरत है ही, लेकिन आपको बहुत बारीकी से किसी पर विश्वास करके आगे बढ़ने की ज़रूरत है। पैसा लम, पैसा संबंधी लेन देन करते समय थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर अच्छा बात यह है कि क्रॉस का साइन तो डेवलप हो रहा था, लेकिन ये क्रॉस के साइन ने आपको टेम्पल साइन जो है निर्मित करके दे दिया। तो इसीलिए बुध की स्थिति अब अंततः बहुत अच्छी दिखाई दे रही है, जिसके कारण आप अच्छे निर्णय ले पाएंगे, आपकी सूझबूझ से काम कर पाएंगे।
और किसी भी अपॉर्चुनिटी अथवा अवसर को सही तरीके से यूटिलाइज कर पाएंगे। आपका कम्युनिकेशन अच्छा बढ़ेगा, लोगों से संपर्क बहुत मजबूत होने लगेंगे, नए नए जगहों पर जुड़ने लगेंगे, यात्राओं को सौभाग्य बहुत बढ़ेगा। ये सब कुछ लाभ आपको डेढ़ साल के अतिरिक्त में मिल जाएगा। लेकिन डेढ़ साल भी अभी भी इसलिए क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि सूर्य की स्थिति अभी भी थोड़ी कमज़ोर है। सूर्य की स्थिति जैसी मजबूत होती है अथवा सूर्य का बल आता है तो जीवन में जितने भी रुके काम हैं वो सब भी पूरे होंगे। जो भी निर्णय लेंगे उसमें बेहद जल्दी सफलता मिलने लगेगा। नाम, सम्मान और इच्छा पूर्ति निश्चित रूप से बहुत जल्द होने लगेगी। समाज में सम्मान से लेकर रुतबा और नाम के बलबूते पर काम, ये सब कुछ होता हुआ फिर देखने को मिल जाएगा। फिलहाल आते हैं आपके ओवरऑल पाम के एनालिसिस के अतिरिक्त। तो, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि आपकी जो फिंगर की लेंथ है वो थोड़ी पाम के कंपेरिजन में शॉर्ट है, जो तुरंत काम करने या तुरंत निर्णय लेने की आदत को दर्शाता है। लिटिल फिंगर की लेंथ यहाँ पर ठीक जा रही है, जिसके कारण बातचीत करने की क्षमता अच्छी देखने को मिलती है, अपने बात को सीधे स्पष्ट रूप से रख पाने में सक्षम देखने को मिलते हैं। कम्युनिकेशन स्किल्स, मार्केटिंग स्किल्स से लेकर के वर्क मैनेजमेंट, ये सब कुछ अच्छा देखने को मिलता है। और थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर में थर्ड फिंगर की लेंथ स्ट्रॉन्ग है, जो आपको रिस्क टेकर बनाता है। इसका तात्पर्य यह होता है कि कोई भी नया काम शुरू करने से पहले हिचकिचाते घबराते नहीं है, खतरा मोलने की आदत निश्चित रूप से देखने को मिलती है और दूसरों पर विश्वास कर आगे बढ़ने की नीति या दूसरों को साथ लेकर के आगे बढ़ने की नीति आपके अंदर रहेगी। सूर्य की स्थिति और मजबूत हो जाती है, अभी भी हो सकती है इसकी स्थिति मजबूत, तो हो जाने के बाद में आपके नाम से काम बनेंगे। इसका तात्पर्य यह है कि आपसे लोग इस तरीके से कनेक्ट होंगे या आप लोगों के ऐसे काम आएंगे कि वो आपको कहीं ना कहीं पद भी देंगे, सम्मान भी देंगे और अपने आप को अवसर के रूप में देखेंगे जब आप उनसे मदद मांगेंगे। तो ये सब कुछ होगा जस्ट सूर्य की स्थिति को ठीक करके। इसके अलावा फिंगर के ऊपर आपकी सीधी खड़ी रेखाओं की श्रृंखला अच्छी खासी है, जो कि बेहद मित्रतापूर्वक स्वभाव को दर्शाता है। जब बुध की स्थिति अच्छी हो और सीधी खड़ी रेखाएं ज़्यादा हो तो किसी बच्चे से भी बात करते समय और किसी बूढ़े से भी बात करते समय कैसे किसी का अपना बनना है, किसी किसी से पूरा हृदय से जुड़ना है, किसी किसी को अपने बाहों में समाना है या फिर अपना बनाना है, अर्थात अपनापन, ये उसको दर्शाता है। तो ये कम्युनिकेशन स्किल्स या मार्केटिंग स्किल्स, वर्क मैनेजमेंट, ये सब कुछ बहुत बढ़िया देता है। फिंगर के नोट्स आपके साफ बहुत अच्छे हो रहे हैं, जिसके कारण निर्णय लेने की क्षमता, सोच विचार करने की क्षमता, खुद पर विश्वास करने की क्षमता आपकी अच्छी खासी बढ़ रही है। फेलेंजस और इंटरनल मार्क्स उम्र के साथ में थोड़े से कमज़ोर निश्चित रूप से हो रहे हैं, लेकिन जो बताया गया था कि बाहरी मंगल की स्थिति मजबूत है, शुक्र की स्थिति अभी भी मजबूत है, तो ये आपको मेजर हेल्थ इशू या किसी भी तरीके से स्वास्थ्य हानि या तनाव, इन सारी स्थितियों से दूर ही रखेगा। केतु के ऊपर फिश सिंबल का साइन बनना कोई बहुत सामान्य बात होती नहीं है। केतु के ऊपर और जीवन रेखा के अतिरिक्त होकर के जब ऐसी फिश सिंबल बनती है तो ये लंबी आयु, अच्छा स्वास्थ्य और अंततः मोक्ष, मुक्ति, ये सब कुछ देने में सक्षम माना जाता है। इसी के अतिरिक्त जब ट्रायंगल का साइन बनता है तो जीवन काल में बहुत अलग अलग तरीके से जो भी कर्म किए हुए रहते हैं, जैसे दान, धर्म, पूजा पाठ, या कहीं इन्वेस्ट किया हो, कहीं किसी और की मदद कर दी गई हो, तो वो चीज़ रिटर्न वापस आती है।
इस दुनिया से अलविदा कहने के पहले। इसीलिए लाइफ में sudden gain, sudden progress, sudden किसी भी तरीके का ग्रोथ, लाभ निश्चित रूप से देखने को मिलता है। तो आपके ऊपर जब भी विपत्ति आएगा, कष्ट आएगा, तनाव आएगा, कोई ना कोई साधन या सुविधा जीवन में ऐसा निश्चित रूप से मिलेगा या जोड़ेगा जो आपकी उन सब तकलीफों को ले जाए। तो ये एक प्रोटेक्शन का साइन है जो केतु के ऊपर विराजमान हुआ है। जब केतु की ऐसी स्थिति हो और एकदम मुक्ति चाहिए हो, मुक्ति तब मिलती है जब हमारे सारे इच्छा अरमान पूरे हो जाते हैं, हमारी ख्वाहिशें कोई भी बचती नहीं है। तो जैसे डेढ़ साल का समय आपको बुध और सूर्य के अतिरिक्त बताया गया, वैसे ही यहाँ पर भी डेढ़ से दो साल का समय और दिख रहा है कि वो मुक्ति मोक्ष आने में या इच्छा पूर्ति होने में बहुत बड़े स्तर पे आपको इतना समय लगेगा। इसके लिए केतु की स्थिति को और मजबूत करने के लिए, क्योंकि केतु व्यक्ति को इस लोक से दूसरे लोक लेकर के जाते हैं या ऐसे ऐसे योग बना करके देते हैं या ऐसी ऐसी सुविधाएं दे देते हैं या ऐसा ऐसा कारनामा कर देते हैं जो अपने मुख से बताया ना जा सके, यानी केतु वास्तव में जादू करते हैं। तो उन सब स्थितियों के लिए साधना को तो बढ़ाना ज़रूरी होता ही है, लेकिन केतु की स्थिति को सबसे ज़्यादा मजबूत करने के लिए अपने आप को बहुत मेंटेन करना, ब्रह्म मुहूर्त के समय पर उठना, ध्यान करना, योगा करना और जितने भी असहाय जीव जंतु या लोग होते हैं उन सब की बेहद मदद करना आपको और जल्दी जीवन में तृप्ति और मुक्ति दोनों देगा। तो इसीलिए आपको इस कारण भी स्वास्थ्य हानि मेजरली होने नहीं वाला है। थंब का जो साइज़ है वो बिल्कुल ठीक है, पुराने से पुरानी, छोटे से छोटी बातें अच्छे खासे तरीके से याद रहने वाली है आपको। और यहाँ पर भी आपके यव का जो चिन्ह है वो तकरीबन कंप्लीट होता हुआ अब दिखाई देने लग रहा है। थोड़ा और ये समय लेगा, लेकिन 98% के लमसम तक ये कंप्लीट हो चुका है। तो जब इतना भी कंप्लीट यव का साइन हो जाता है तो पूर्व अनुमान, आभास, सपनों के माध्यम से भविष्य का दृश्य देखना, मुख से अचानक से ऐसी बातें निकल जाना जो बिना सोचे समझे कही गई हो और वास्तव में वही हो जाए, किसी के लिए कुछ सोची गई बात हो और वो वास्तव में उसके साथ हो जाए, किसी के लिए कोई दुआ निकाली गई हो, किसी के लिए कोई मार्गदर्शन देने के लिए बात कही गई हो, जो भी कुछ आपको प्रकृति बतला रही हो आप उसको समझ जाएं और दू-, दूसरों को बतला दें, दूसरों के लिए काम कर दें, तो वह आपको जो भी अनुभव दे रहा है वो सिर्फ यव चिन्ह के कारण ही दे रहा है। पूर्वानुमान, आभास, ये सब कुछ यहाँ पर इसके द्वारा ही आता है। तो केतु की स्थिति जब मजबूत और होगी तो यह स्थिति जो चल रही है पूर्वानुमान आभास की, ये और ज़्यादा बढ़ करके आपके सामने आएगी। इधर पे जो ये सीधी खड़ी रेखा देख रहे हैं आप, जो इतने बेहतरीन तरीके से ऊपर की तरफ उठ रही है, ये तर्क वितर्क करने की क्षमता को बहुत मजबूत कर देता है। अंततः ऐसी बात आप रख देंगे या कह देंगे किसी को भी कि सामने वाले की बोलती बंद हो जाए सकारात्मक रूप से, तो यह उस स्थिति को भी मजबूत कर रहा है। पाम का जो आपका स्ट्रक्चर है वो रेक्टेंगुलर है, तो शारीरिक मेहनत के बजाय मानसिक मेहनत अच्छे से कर पाने में आप यहाँ सक्षम देखने को मिल रहे हैं।
इसके अलावा गुरु की स्थिति में जैसे हमने देखा कि स्क्वायर का साइन बिल्ड हो रहा है, वैसे यहाँ पर भी हम देखेंगे तो इस तरह की आड़ी रेखाएँ आपको अधिक श्रृंखला में देखने को मिलेगी, जो बहुत ज़्यादा कृपालु, दयालु, दूसरों का मददगार बनाती है। आप जैसे जातक माध्यम होते हैं ईश्वर के, जिसके कारण दूसरों के काम बनते हैं। इसीलिए आप जैसे जातक अपने लिए ज़्यादा कुछ नहीं कर पाते, लेकिन हर किसी के लिए बहुत कुछ कर पाने में अपने जीवन में सक्षम होते हैं। इसीलिए आप माध्यम बनते हुए ईश्वर के दिखाई देते हैं। इस तरीके का कॉम्बिनेशन जीवन में सुकून की नींद तभी देता है जब अपने कारण दूसरों का काम बने या दूसरों के जीवन में खुशियाँ आएँ। इसीलिए आप जैसे जातक अपने लिए कम दूसरों के लिए ज़्यादा जीते हैं या प्रकृति के लिए ज़्यादा करना चाहते हैं। अब इसके अतिरिक्त में जब ऐसे साइन डेवलप हो जाए जैसे कि स्क्वायर का, फिर एक अनदर विंडो सिंबल का कॉम्बिनेशन यहाँ पर, तो विंडो सिंबल तो अपॉर्चुनिटीज़ देता है कि आप एक काम के आप दस काम करिए, आपको प्रकृति अवसर देगी। और स्क्वायर का साइन कंफर्मेशन देता है कि समाज में सम्मान, रुतबा या सामाजिक कार्य आपके लिए निश्चित रूप से सफल साबित हो जाएगा। लेकिन एक्सपेक्टेशन ज़्यादा कहीं भी रखना नहीं है। जब भी गुरु के क्षेत्र पर सीधी और आड़ी रेखा दोनों होती है तो परमात्मा जैसा रखना चाहे, जैसा काम कराना चाहे वैसा करना चाहिए। खुद की स्वेच्छा या इच्छा बहुत कम कर देना चाहिए। जितना ज़्यादा स्वेच्छा, इच्छा, मनोकामना कम होता जाता है, उतना जल्दी आत्मा की संतुष्टि, आत्मा की तृप्ति, आत्मा की योग्यता बढ़ती चली जाती है। मोक्ष की इच्छा रखना भी यहाँ पर वर्जित है। मोक्ष की अगर इच्छा रख रहे हैं तो भी मोक्ष नहीं मिलेगा। जब इस तरीके का गुरु होता है तो आपको इतना अपने आप को मुक्त करने की या ईश्वर को अपने आप को समर्पित करने की आवश्यकता है। भाग्य रेखा की स्थिति में हमेशा जब ओवरलैपिंग होती है तो जीवन में एक घटना होती है, उसके बाद फिर प्रगति होती है, फिर एक छोटी घटना होती है, फिर प्रगति होती है। यानी जो ठोकर खा कर कर ठाकुर बनते हैं या घटनाक्रम देख देख कर आगे बढ़ते हैं, या जिनके साथ विपरीत राजयोग निर्मित होता है कि बुरा होगा तभी जाके अच्छा होगा, तब इस तरह की भाग्य रेखा निर्मित होती है। जितने भी बहुत बुरे बुरे कंडीशंस फेस किए लाइफ में, वो सब कुछ थर्टी एट फोर्टी के एज के लमसम और उसके पहले तक में किए, जो पहले भी बताया जा चुका है। लेकिन जो फ़र्क है अभी आपकी भाग्य रेखा में वो ये है कि यहाँ पर त्रिकोण की आकृति बनती दिखाई दे रही है बहुत स्ट्रांगली। त्रिकोण की आकृति जब चंद्र के क्षेत्र पर बनती है तो ये यात्राओं से मिलने वाले लाभ के स्तर को बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है और निश्चित रूप से जन्म स्थान से दूर या यात्राओं के दौरान ही कंस्ट्रक्शन का भी काम होता हुआ दिखाई देता है, क्योंकि आपके मंगल के क्षेत्र पर स्क्वायर का साइन आ गया है। तो मंगल, चंद्र और शनि ये जब भी मिलते हैं तो कंस्ट्रक्शन जो है कंस्ट्रक्शन का काम होता है। और चंद्र खासकर जल इलाकों में या जल के निकट यानी नदी, तालाब, झरना, इन सब के निकट में ही अपना कंस्ट्रक्शन करवाते हैं। तो ये चीज़ आपके जीवन में डेढ़ अथवा दो साल के अतिरिक्त में निश्चित रूप से पूर्ण हो जाएगी। इसके बाद में अभी जो भाग्य की रेखाएँ हैं वो बिल्कुल सीधे है, स्पष्ट है और दो भाग्य रेखाएँ हैं। इसका तात्पर्य है कि अवसर की कोई कमी नहीं रहेगी और सीधी भाग्य रेखा का तात्पर्य कि आपका जो फोकस है और जो डेडिकेशन है आपके कर्म के प्रति अथवा इच्छा के प्रति वो बहुत ज़्यादा मजबूत है और प्रबल है।
इसी के अतिरिक्त जो स्क्वायर का साइन बन रहा है वो तो बहुत अच्छी बात है, और इसी में से एक रेखा निकल के गुरु को टच कर रही है, तो यह हमेशा दूसरों का भला चाहना, अच्छा चाहना, पुण्य प्रताप के कर्म करना, अच्छी नीयत व सोच रखना और बहुत ज़्यादा आध्यात्मिक उन्नति करना और दूसरों को भी आध्यात्मिक उन्नति करने में मदद करना। बहुत जल्दी कनेक्शन फील आप कर जाते हैं जो भी आध्यात्मिक धार्मिक व्यक्ति आपको देखने को मिलते हैं। तो जब यहाँ पर स्क्वायर रेक्टेंगल का साइन हो और टेम्पल साइन चाहे सूर्य के ऊपर या बुध के ऊपर बन रहा हो, तो मंदिर निर्माण कार्य निश्चित रूप से करना चाहिए। ये मंदिर निर्माण कार्य के, के लिए पैसा भी दे सकते हैं। पैसे के बजाय आप तो थोड़ा श्रम करिए, क्योंकि शनि का वहाँ पर प्रभाव ज़्यादा रहता है, तो शनि श्रम ही मांगते हैं, तो कुछ ना कुछ साधन दे दीजिए मंदिर निर्माण के लिए। ईंट, रेती, सीमेंट जो भी आपको लगे ठीक, वो दे देना ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगा। और बुध के ऊपर इस तरीके का साइन बन रहा है तो कंस्ट्रक्शन तो कराना ही है, लेकिन किसी भी तरीके से कोई भी रचनात्मक क्रिया भी करनी है, जैसे किताब छपवा देना या स्पिरिचुअल बुक्स की अवेलेबिलिटी करा देना किसी भी मंदिर में, जिस भी मंदिर के लिए काम हो रहा है उनसे रिलेटेड कोई भी बुक वगैरह या मैगजीन वगैरह छपवा देना। ये सारे जब आप काम करेंगे तो ये काम से जो भी आपके जीवन में दुविधा है, बाधा है, जो भी चीज़ रुकी पड़ी है, वो सब का गेट खुलेगा, भाग्य का दरवाज़ा खुलेगा और सब काम धड़ल्ले से बनते हुए जो भी इतने समय से रुके हुए हैं वो सब होते हुए देखने को मिलेंगे। यानी एक तरीके से मैजिक ही देखने को मिलेगा। सूर्य की स्थिति में जब रेखाएं बहुत ज़्यादा उत्पन्न हो जाती हैं, एक दूसरे को काटने लगे, तो खुद का ही द्वंद्व बहुत ज़्यादा होने लगता है। अपनी ही बात, अपनी ही प्रक्रिया, अपनी ही नीयत, अपनी ही सोच से बार बार बदलना पड़ जाता है। कभी परिस्थितियाँ ऐसी माहौल बना देती है कि बदलना पड़ता है, कभी लोग ऐसा कर देते, कभी खुद का मन भी विचलित हो जाता है। तो सूर्य जब मजबूत हम करते हैं तो उसमें सबसे पहले लोग बहुत सारे जो नेगेटिव लोग हैं वो दूर जाना शुरू हो जाते हैं, और जो सही लोग हैं, अच्छे लोग हैं या सामाजिक लोग हैं, जो ज़रूरतमंद लोग हैं, वो पास आना शुरू हो जाते हैं। तो दस मुखी रुद्राक्ष की माला भी पहन सकते हैं इसमें, लेकिन सूर्य के लिए मेनली काम करने की ज़रूरत है, जो आपको सजेस्ट व्हाट्सएप पर कर दिया जाएगा। इसके बाद में जो ऊपर की तरफ दो मुखी रेखाएं बन रही है और बाकी सब रेखाएं ऊपर की तरफ जा रही है सूर्य की, ये अंततः सफलता देती है और रईसियत देती है या बहुत अच्छा सुख सुविधापूर्वक जीवन शैली दे देती है। कनेक्शंस खासकर आपके अच्छे बिल्ड करती है। बुध के क्षेत्र पर एक से अत्यधिक रेखा अपने बातों से, अपने हरकतों से और कर्मों से किसी को भी प्रेरित, प्रभावित, आकर्षित और मदद कर देना, ये सब कुछ दर्शाती है। लोग आपको आपकी उम्र से कम कहेंगे, आपकी बातों से प्रसन्न रहेंगे। आप जिस भी जगह रहेंगे, माहौल में रहेंगे, लोग ऑटोमेटिकली कॉन्फिडेंट यानी मजबूती महसूस करेंगे, क्योंकि बुध की स्थिति अच्छी हो रही है, मजबूत हो रही है। तो क्रॉस का साइन जब तक था तब तक कहीं ना कहीं आपको सिर्फ बचने की राय दिया जाता था कि अभी पैसों के लेन देन से बचना है, लेकिन टेम्पल का साइन है तो अब आप जितना हो सके अपने आप को और ज़्यादा निखारिए। इसका तात्पर्य यह है कि और यात्राओं का सौभाग्य आपका बढ़ेगा, और नए नए जगह जाइए और नए नए तरह के काम देखिए और नए नए तरह के लोगों से जुड़िए। अपनी सारी योजनाओं को, अपनी सारी बातों को उनके सामने रख दीजिए।
आप देखिए वो सब काम करना शुरू हो जाएगा, उन सबसे रिलेटेड लाभ मिलना शुरू हो जाएगा, आपको ही नहीं बल्कि सभी को। और सूर्य के ऊपर काम करना ज़रूरी है ताकि ये जो बात कही जा रही है इसका वज़न रहे। ये जो भी बात कही गई है, जो भी योजना बताई गई है, जहाँ भी अपने आप की प्रस्तुति रख रहे हैं तो वहाँ पर सिर्फ यूज़ ना हो, वहाँ पर आपको पद अथवा सम्मान भी मिले और आपका काम भी बने। इसके अलावा आपके हृदय रेखा के अंत में हम देखेंगे तो एक बहुत हल्के से लेवल से आइलैंड का साइन बिल्ड होता दिखाई दे रहा है। ये हेल्थ इश्यूज़ को डिनोट करता है। तो आपकी बाकी सारे रेखाएं व पर्वत मजबूत है, लेकिन यह साइन जब भी बनता है तो शुगर, ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल ऐसी कोई भी बीमारी देता है जो थोड़ी लंबे समय तक चल जाए। तो उसके लिए आयुर्वेद का तो उपयोग करना ही चाहिए, लेकिन शारीरिक क्रियाकलाप को हमेशा बढ़ाए रखना चाहिए, मजबूत रखना चाहिए और प्राणायाम निश्चित रूप से हर दिन करना चाहिए। तो ये जो अभी आइलैंड का साइन पूरा नहीं हुआ है, ये कभी हो भी ना सकेगा, फिर आपको ऐसी दिक्कतें नहीं आएगी। और हृदय रेखा से जो बार बार रेखाएं नीचे की तरफ जाती दिखाई दे रही है आपकी, तो यह इस बात को दर्शा रही है कि बहुत सारे लोगों से धोखा मिला, दिक्कतें आई, लेकिन अंततः अब हृदय रेखा से रेखाएं इस तरफ से नीचे जा रही हैं। तो इस तरफ से जब नीचे जाती है तो दूसरों के लिए जो काम करते हैं और जो ग्रेटिट्यूड यानी धन्यवाद लोगों के अंदर में रहता है वो मिलता है। तो वो समय आपके जीवन में यहाँ पर तकरीबन 70 के एज के लमसम से आना शुरू हो जाएगा। खासकर मस्तिष्क रेखा में मंगल का प्रभाव हमेशा से रहा है, इसलिए एक तरीके से मानसिक मजबूती हमेशा से रही है, लेकिन थोड़ी जल्दबाजी, हड़बड़ी और तुरंत काम करने या तुरंत निर्णय लेने की आदत बचपन से ही आपके अंदर है। और अभी मस्तिष्क रेखा में बायफोर्क का साइन हो रहा है, जिसके कारण ये सूझबूझ, समझ और थोड़ा धैर्य, इन सब चीज़ों को बढ़ा रहा है। तो इसीलिए मानसिक स्थिति अंततः मजबूत है और बायफोर्क का ऐसा साइन अलग-अलग तरीके से सोचने पर मजबूर करता है, जिसके कारण नुकसान कम होता है और अवसर की तलाश ज़्यादा रहती है और अवसर का लाभ उठा पाने में सक्षम होते हैं। एक छोटा ट्रायंगल इधर है, एक ट्रायंगल का साइन इधर डेवलप हो रहा है, तो ये सब बुध की रेखाओं के अतिरिक्त हो रहा है। इसीलिए खुद का काम, खुद का व्यवसाय या खुद से लिया गया निर्णय आपको फ़ायदेमंद साबित होने वाला रहेगा, वो भी कुछ समय के अतिरिक्त, यानी डेढ़ से दो साल के अतिरिक्त। ये जितने भी प्रेडिक्शन दिए जा रहे हैं ये डेढ़ से दो साल के अतिरिक्त के ही हैं। इसके बाद में जीवन रेखा में से एक शाखा बाहर की तरफ चंद्र की तरफ बढ़ती ही चली जा रही है और दूसरी शाखा भी चंद्र की तरफ ही झुक गई है। तो जन्म स्थान से दूर ही मोक्ष, मृत्यु और ईश्वर का शरण प्राप्त होता है और यात्राएं बहुत ज़्यादा रहती हैं। उसी के अतिरिक्त हमने फिश सिंबल का साइन भी यहाँ पर देख लिया। तो यह कॉम्बिनेशन आपको जीवन में इतने सारे लोगों से मिलवाएगा, इतने सारे जगह पर ले जाएगा जिसका कोई जवाब नहीं है। सबसे मिलने के बाद, सब जगह जाने के बाद आपको अंततः एक ही चीज़ पता चलेगी कि परमात्मा हमारे अंदर है। और जिस दिन आप अपने अंदर झांकना, अपने अंदर देखना शुरू कर देंगे, आपका जीवन में उद्धार उसी समय से हो जाएगा। तो आप पहले सबके लिए काम कर लीजिए जी भर के, सब जगह इधर उधर चल जाइए, सब तरह की गतिविधियों को कर लीजिए जो जो सोचा समझा गया है, क्योंकि गुरु के क्षेत्र पर सीधी खड़ी रेखाओं की भी श्रृंखला कम नहीं है, अच्छी खासी है, जो बहुत ज़्यादा मनोकामना देती है, हर चीज़ के लिए इच्छा जाहिर कर देती है।
सब कुछ देखने के बाद जब नीरसता आपके जीवन में आ जाएगी, तब आप अपने अंदर जाना शुरू करेंगे और जब अपने अंदर झांकना, देखना, जाना शुरू करेंगे, वहीं पे सब कुछ आपको मिलेगा। तभी जाकर के तृप्ति और मोक्ष ये आपके हाथ लगेगा। और जल से रिलेटेड आप निश्चित रूप से काम करेंगे, उसके लिए कोई कष्ट है ही नहीं, क्योंकि हमने ट्रायंगल का साइन भी देख लिया, आपकी जीवन रेखा भी देख ली। इधर भी नेगेटिव साइन ही आया था, लेकिन ये भी पॉजिटिव साइन में कन्वर्ट हो गया स्क्वायर के साइन में। तो बहुत बड़े स्तर पर जल के लिए, समाज के लिए, लोगों के लिए या भावनाओं के लिए भी काम करते हैं, क्योंकि जल या प्रकृति के लिए जब हम काम करने जाते हैं तो अंततः किसी तरह से ये लाभ दिखाई इसमें पड़े या ना पड़े, लेकिन हमको खुद को भावनात्मक रूप से बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है। तो जब चंद्र के क्षेत्र पर स्क्वायर का साइन आता है तो चंद्र है हमारा मन अथवा भावना, तो हमारी भावनाएँ तृप्त हो जाती हैं, भावनाएँ मजबूत हो जाती हैं, भावनाओं को ज़्यादा फिर तकलीफें नहीं आती है। और जिस भी तरह से जो भी भाव रख के काम किया गया हो वो काम भी हो जाता है, ये इतना मजबूत चिन्ह हो जाता है। तो इसका भी दोष अब नहीं रहा, लेकिन यहाँ की जो आड़ी रेखाएं हैं वो यात्राएं तो बहुत ज़्यादा करवाती रहेगी। शुक्र की स्थिति में अच्छी बात यह हो गई कि जो आड़ी रेखाएं हैं या चिंता रेखाएं वो पूरी खत्म होती दिखाई दे रही है। तो चिंताएं जीवन में व्यक्तियों के सबके रहती है, लेकिन जब चिंता खुद पे लेना बंद कर देते हैं, खुद पे हावी होना जब चिंताओं का कम हो जाता है, तब ऐसी आड़ी रेखाएं खत्म हो जाती है। तो ये अपने आप में एक बहुत अच्छा चिन्ह है। तो आपकी ओवरऑल हथेली 70 टू 75% चेंज हुई है और आने वाले दो साल के अतिरिक्त में आपका 100% जितना भी काम अटका हुआ है वो सब कुछ हो जाएगा, क्योंकि एक सूर्य भी हमको डिस्टर्ब ज़्यादा दिख रहा है अभी भी, बाकी सभी ग्रह नक्षत्र या रेखाएं कुंडली में भी और हथेली में भी सही योग निर्मित करके बैठी हुई है। लेफ्ट हैंड में भी हम देखेंगे तो यहाँ पर हम देख सकेंगे कि जो भाग्य रेखा है उसमें अंततः त्रिकोण की आकृति बनी हुई है। इधर पे सूर्य के ऊपर स्क्वायर का साइन बना हुआ है। बुध की स्थिति बिल्कुल ठीक है, बुध की रेखा के द्वारा ट्रायंगल का साइन यहाँ भी बना हुआ है और यहाँ पर भी जीवन रेखा बाहर की तरफ ही पूर्ण रूप से झुक रही है। तो ये जो ट्रायंगल स्क्वायर और ये जो आपको साइन राइट हैंड में, में और लेफ्ट हैंड में दोनों में जो बताए जा रहे हैं, ये सब प्रोटेक्शन के साइन होते हैं जो बताते हैं कि ऐसा व्यक्ति हर जगह से बच करके निकलेंगे, नुकसान नहीं होगा, वृद्धि होगी, समृद्धि होगी, विकास होगा। तो मस्तिष्क रेखा के ऊपर ट्रायंगल यानी प्लानिंग और डिसीजन सफल होना, सूर्य के ऊपर स्क्वायर का साइन लेफ्ट पाम में यानी अंदर से मजबूत स्थिति होना, आत्मबल मजबूत होना, आत्मपूर्ति हो जाना, आत्म इच्छा का मजबूती हो जाना, आत्म इच्छा यानी पूर्ण हो जाना। बाहर से वो चीज़ दिखे या ना दिखे लेकिन अंदर से बहुत मजबूत आत्मा का स्तर देखने को मिल रहा है। और ट्रायंगल का साइन शनि के ऊपर यानी धर्म कर्म के लिए और भाग्य के लिए अच्छा काम करना, अपने भाग्य के साथ से दूसरों का हमेशा भला करते रहना या दूसरों की भला टालना। और जीवन रेखा का यहाँ भी बाहर की तरफ जाना यानी यात्राओं से और जन्म स्थान से दूर रह करके ही वृद्धि, समृद्धि और ईश्वर दर्शन होना, ये सब कुछ यहाँ आपका रहेगा और आपकी उम्र आराम से 80 और 80 क्रॉस भी जाएगी।
तो आशा करता हूँ आपके सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।